आपका सवाल है, हवाई जहाज का आविष्कार सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? आपके ऑप्शन है ए भारत में, बी जापान में, सी अमेरिका में, डी चीन में। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी अमेरिका में। आपका अगला सवाल है, एलोरा की गुफाएं भारत के किस राज्य में है? आपके ऑप्शन है ए राजस्थान में, बी मध्य प्रदेश में, सी कर्नाटक में, डी महाराष्ट्र में। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी महाराष्ट्र में। आपका अगला सवाल है, सूर्य की किरणों में कुल कितने रंग होते हैं? आपके ऑप्शन हैं ए पांच रंग, बी छह रंग, सी सात रंग, डी आठ रंग। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी सात रंग। आपका अगला सवाल है, सर्वप्रथम गेहूं की फसल किस देश में उगाई गई थी? आपके ऑप्शन है ए भारत में, बी तुर्की में, सी जापान में, डी जर्मनी में। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी तुर्की में। आपका अगला सवाल है, इटली का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? आपके ऑप्शन है ए गरुड़, बी लिली, सी सफेद लिली, डी सफेद गरुड़। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी सफेद लिली। आपका अगला सवाल है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए पाँच जून को, बी पंद्रह जून को, सी दस अक्टूबर को, डी आठ मार्च को। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए पाँच जून को। आपका अगला सवाल है, आकाशवाणी और दूरदर्शन के दैनिक कार्यक्रमों की शुरुआत किससे होती है? आपके ऑप्शन हैं ए राष्ट्रगान, बी राष्ट्रगीत, सी संतूर वादन, डी फिल्मी धुन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी राष्ट्रगीत। होम्योपैथी के जन्मदाता निम्न में से कौन थे? आपके ऑप्शन है A Domagk, B Hahnemann, C Waksman, D Louis.
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी हैनीमैन। आपका अगला सवाल है, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में कितने शेर दिखाई देते हैं? आपके ऑप्शन है ए चार, बी दो, सी तीन, डी पाँच। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी तीन। आपका अगला सवाल है, मांसपेशियों में दर्द के उपचार में उपयोग किया जाने वाला विकिरण कौन सा है? आपके ऑप्शन है A infrared, B microwave, C UV, D X-ray. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए इंफ्रारेड। आपका अगला सवाल है, मोहनदास करमचंद गांधी की माता कौन थी? आपके ऑप्शन हैं A Shantiben, B Putlibai, C Mirabai, D Kaushalyaben. का सही जवाब होगा ऑप्शन बी पुतलीबाई। आपका अगला सवाल है, वीरभूमि किसका समाधि स्थल है? आपके ऑप्शन है A Jawaharlal Nehru, B Indira Gandhi, C Lal Bahadur Shastri, D Rajiv Gandhi. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी राजीव गांधी। आपका अगला सवाल है, सबसे ज्यादा प्रोटीन किसके दूध में होता है? आपके ऑप्शन हैं ए गाय के, बी बकरी के, सी भेड़ के, डी भैंस के। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी बकरी के। आपका अगला सवाल है, सारनाथ में शेर की राजधानी किस राजा की है? आपके ऑप्शन है ए चंद्रगुप्त की, बी कनिष्क की, सी अशोक की, डी हर्ष की। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी अशोक की। आपका अगला सवाल है, किस देश में प्लास्टिक इस्तेमाल करने पर जेल की सजा दी जाती है? आपके ऑप्शन है ए नाइजीरिया में, बी इजराइल में, सी भूटान में, डी इंडोनेशिया में। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी इजराइल में। आपका अगला सवाल है, कौन सा फल खाने से पेट में गैस नहीं बनती है? आपका ऑप्शन है ए अनार, बी केला, सी पपीता, डी अंगूर।
आपका सही जवाब है ऑप्शन सी पपीता। आपका अगला सवाल है, भारत में सबसे पहले मानसून किस राज्य में आता है? आपका ऑप्शन है ए केरल में, बी बिहार में, सी कर्नाटक में, डी उत्तराखंड में। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए केरल में। आपका अगला सवाल है, कोरोना वायरस सबसे पहले किस देश में पाया गया था? आपका ऑप्शन है ए अमेरिका में, बी भारत में, सी पोलैंड में, डी चीन में। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी चीन में। आपका अगला सवाल है, लेड पेंसिल में क्या पाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए लेड, बी लोहा, सी हीरा, डी ग्रेफाइट। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी ग्रेफाइट। आपका अगला सवाल है, खुले में कुछ देर रखा दूध खट्टा हो जाता है। आपका ऑप्शन है ए साइट्रिक अम्ल, बी लैक्टिक अम्ल, सी एसेटिक अम्ल, डी कार्बोनिक अम्ल। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी लैक्टिक अम्ल। आपका अगला सवाल है, पूर्ण स्वराज का नारा किसने दिया था? आपके ऑप्शन है A Gopal Krishna Gokhale, B Pandit Jawaharlal Nehru, C Madan Mohan Malviya, D Dada Bhai Naoroji. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी पंडित जवाहरलाल नेहरू। आपका अगला सवाल है, अधिक खाना खाने से यदि कोई अम्लता का शिकार हो जाता है तो इसका इलाज क्या है? आपका ऑप्शन है ए नींबू का रस, बी सिरका, सी बेकिंग सोडा, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी बेकिंग सोडा। आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।